नमस्कार, स्वागत है आप सभी दर्शकों का weather alert information में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि देश में अगले 3 दिनों के दौरान कैसा मौसम रहेगा। पर लेकिन शुरुआत में सबसे पहले आप सभी दर्शकों को हमारी तरफ से 75वें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए देखते हैं देश का मौसम। इस समय आप देख सकते हैं कि जम्मू कश्मीर के ऊपर एक WD बना हुआ है, साथ ही साथ एक और WD भी है जो इस समय पाकिस्तान के ऊपर है। इसके पीछे एक और WD है जो इस समय अफगानिस्तान और उससे जो ईरान के हिस्से है यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ये 3 बैक टू बैक system है जो कि 26 जनवरी से लेकर 1 फरवरी के बीच मौसम, माफ़ कीजिएगा 4 फरवरी के बीच मौसम को प्रभावित करेंगे। इसमें एक WD है जो 26 जनवरी को यानी आज, जिसकी वजह से पहाड़ों पर जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड पर बर्फबारी दर्ज की जाएगी। इस समय आप देख सकते हैं जो क्लाउडिंग है वे यही इसी WD की है, जिसके प्रभाव की वजह से जो पंजाब हरियाणा के ऊपरी हिस्से है यहाँ पर आपको बादल दिखाई दे रहे हैं। पर लेकिन ये बादल बारिश वाले नहीं हैं, बल्कि ये हाई क्लाउड्स है जिनसे बारिश की संभावना नहीं होती, बल्कि ये धूप के प्रभाव को कम कर देते हैं। साथ ही साथ और भी क्लाउड्स आपको दिखाई दे रहे होंगे जो धीरे धीरे उत्तर भारत की तरफ बढ़ रहे हैं। ये भी WD के ही क्लाउड है जो कि हाई क्लाउड्स है। धीरे धीरे जब ये WD आगे की तरफ आएगा तो ये बादल और भी अधिक घने हो जाएंगे। चूँकि उत्तर भारत के हिस्सों पर हाई क्लाउड छाए हुए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर कोहरे में कमी देखी गई है, पर लेकिन फिर भी कुछ हिस्सों पर अभी भी घना कोहरा देखने को मिल रहा है। पर लेकिन जैसे जैसे हम और आगे बढ़ेंगे तो कोहरे की जो संभावना रहेगी वो और अधिक कम हो जाएगी, क्योंकि जब WD आगे की तरफ आते हैं तो उसकी वजह से जो हवाएं होती है उत्तरी दिशा से आने वाली वो ब्लॉक हो जाती है और ये हवाएं बदल कर पूर्वी दिशा से चलने लगती है, जिसकी वजह से हवाओं की में मॉइस्चर बढ़ता है और इसी हवाओं में नमी बढ़ने की वजह से जो तापमान होता है वो बढ़ने लगता है। इसके बारे में हम आपको लगातार अपडेट करते रहेंगे। अभी देखते हैं देश में अगले 3 दिनों के दौरान कैसा मौसम रहेगा। 27 जनवरी के मौसम को देखें तो आप देख सकते हैं कि जम्मू कश्मीर के मध्य हिस्सों पर एक WD आ पहुंचा है और इसके प्रभाव की वजह से एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र भी है जो कि राजस्थान और उससे सटे पाकिस्तान के दक्षिणी हिस्सों पर बना हुआ है। पर लेकिन चूंकि ये चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र मॉइस्चर को अरब सागर से अट्रैक्ट नहीं कर पा रहा, जिसकी वजह से इसका प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। पर लेकिन इस WD के प्रभाव की वजह से जम्मू कश्मीर में अधिकतर हिस्सों पर और हिमाचल प्रदेश पर कुछ स्थानों पर और साथ ही जो उत्तराखंड के ऊंचाई वाले हिस्से आते हैं यहाँ पर भी आपको कुछ हल्की बर्फबारी देखने को मिल सकती है। पर लेकिन इस WD का इफेक्ट मैदानी हिस्सों पर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये अभी इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है कि मैदानी हिस्सों के मौसम को भी प्रभावित कर सके।
अगर ये चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र प्रभावी होता तो ये मॉइस्चर को अरब सागर से अट्रैक्ट करता और उत्तर भारत के हिस्सों पर पुश करता, इसकी वजह से आपको यहाँ भी कुछ weather एक्टिविटी देखने को नहीं मिलती। पर लेकिन फिलहाल इन भागों पर 27 जनवरी को पंजाब से लेकर हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, गुजरात और हमारा मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और झारखंड, इन तमाम हिस्सों पर मौसम बिल्कुल साफ रहने की संभावना हमें दिखाई दे रही है। पर लेकिन चूंकि WD इन भागों पर आ गया है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो हवाएं आ रही थी उत्तर दिशा से वे ब्लॉक हो जाएंगी और ये हवाओं की दिशा बदलकर अब पश्चिमी या फिर पूर्वी दिशा से चलने लगेगी। और जब इस दिशा से हवा चलती है तो इसमें थोड़ा सा क्या होता है कि तापमान बढ़ने लगता है। पूर्वोत्तर भारत में पहुँचे तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश पर कई स्थानों पर बारिश और बर्फबारी दर्ज की जाएगी, पर लेकिन जो दक्षिणी हिस्से आते हैं यहाँ पर आपको ज़्यादा बारिश देखने को नहीं मिलने वाली। मध्य महाराष्ट्र के हिस्सों पर इस एंटी साइक्लोन के प्रभाव की वजह से जो हवाएं हैं वे लगातार एंटी क्लॉकवाइज घूम रही है, जिसकी वजह से ये हवाएं कुछ मॉइस्चर को बंगाल की खाड़ी से उठाकर तमिलनाडु के हिस्सों पर पुश कर रही है। इसी वजह से आपको यहाँ कुछ स्थानों पर हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। बारिश बहुत ही हल्की होगी, ज़्यादा होने की संभावना दिखाई नहीं दे रही। मध्य महाराष्ट्र, तटीय कर्नाटक, आंतरिक कर्नाटक और केरल पर मौसम बिल्कुल साफ बना रहेगा। अंडमान सागर पर पहुंचे तो यहाँ पर बारिश की गतिविधि थोड़ी बढ़ने लगी है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको कई स्थानों पर तेज वर्षा देखने को मिल सकती है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और 28 जनवरी के मौसम को देखते हैं। 28 जनवरी के मौसम को देखें तो पहला WD आगे की तरफ मूवमेंट कर जाएगा, पर लेकिन नया WD जम्मू कश्मीर के पूर्वी हिस्सों पर आ पहुंचेगा, माफ़ कीजिएगा इसके पश्चिमी हिस्सों पर आ पहुंचेगा। इसका प्रभाव एक बार फिर से जम्मू कश्मीर के हिस्सों पर शुरू हो जाएगा। पर लेकिन 28 जनवरी को हिमाचल प्रदेश के सिर्फ ऊंचाई वाले हिस्सों पर ही आपको हल्की बर्फबारी देखने को मिल सकती है। उत्तराखंड पर कोई हलचल नहीं होगी और यहाँ पर मौसम साफ रहेगा। इसी WD के पीछे एक और भी WD है जो इस समय अफगानिस्तान और सटे जो ईरान के हिस्से है यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अभी जो मॉडल का इंडिकेशन है वो लगता है कि ये वाला WD काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो सकता है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी भारी बारिश और बर्फबारी देखने को मिल सकती है। फिलहाल इसके बारे में भी हम आपको अपडेट करते रहेंगे, क्योंकि मॉडल का इंडिकेशन लगातार चेंज हो रहा है और हम लगातार मौसम पर नज़र बनाए रखेंगे। इस WD के प्रभाव की वजह से कुछ हलचल मैदानी हिस्सों पर भी हो सकती है और इसका प्रभाव 29 से लेकर 31 जनवरी के बीच आपको देखने को मिलेगा। 28 जनवरी को पंजाब से लेकर हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और हमारे झारखंड और पश्चिम बंगाल, इन तमाम हिस्सों पर मौसम बिल्कुल साफ बना रहेगा। इस एंटी साइक्लोन के प्रभाव की वजह से जो मॉइस्चर का फ्लो बंगाल की खाड़ी से तमिलनाडु के हिस्सों पर पहुंच रहा था वो कम हो जाएगा, पर लेकिन एक दो स्थानों पर अभी भी तमिलनाडु के हिस्सों पर आपको हल्की बारिश देखने को मिल सकती है।
पूर्वोत्तर भारत पर पहुंचे तो यहाँ पर जो बारिश की गतिविधियाँ हो रही थी वे कम हो जाएंगी, पर 28 जनवरी को सिर्फ अरुणाचल प्रदेश के हायर एल्टीट्यूड वाले जो पहाड़ी क्षेत्र है यहीं पर आपको हल्की बर्फबारी देखने को मिल सकती है। अंडमान सागर पर हो रही तेज बारिश अब कम हो जाएगी और इन भागों पर 28 जनवरी को आपको हल्की बारिश ही देखने को मिलेगी। 29 जनवरी के मौसम को देखें तो जम्मू कश्मीर पर बारिश और बर्फबारी की गतिविधियां बढ़ जाएगी, क्योंकि WD इसके मध्य हिस्सों पर आ पहुंचेगा। इसके प्रभाव से एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र भी विकसित हुआ है जो कि पंजाब के इन हिस्सों पर बनेगा। पर चूंकि हमने आपको पहले भी बताया था कि ये भी चक्रवाती सिस्टम इतना स्ट्रोंग नहीं रहेगा कि ये मॉइस्चर को यहाँ से अट्रैक्ट कर सके, पर लेकिन फिर भी इसका प्रभाव आपको देखने को मिल सकता है। इस WD के प्रभाव की वजह से जम्मू कश्मीर पर कई स्थानों पर हल्के से मध्यम बारिश और बर्फबारी होगी और एक दो स्थानों पर तेज बर्फबारी भी हो सकती है। हिमाचल प्रदेश पर भी कई स्थानों पर बर्फबारी होने की संभावना दिखाई दे रही है। उत्तराखंड पर भी मौसम बदलेगा और यहाँ पर भी इसके ऊंचाई वाले हिस्सों पर आपको हल्की बर्फबारी देखने को मिलेगी। क्योंकि ये चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र अभी इतना स्ट्रोंग नहीं है, इसलिए इसका प्रभाव पंजाब के हिस्सों पर देखने को नहीं मिलने वाला। पर इसके प्रभाव से पंजाब के जो हिस्से आते हैं यहाँ पर बादल छा जाएंगे और हो सकता है कि एक दो स्थानों पर बादलों की गर्जना के साथ हल्की बारिश 29 जनवरी को हो जाए। हरियाणा पर कोई खास हलचल नहीं होगी और यहाँ पर मौसम साफ रहेगा। इसी के साथ दिल्ली और उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र, इन तमाम हिस्सों पर मौसम साफ रहने की संभावना हमें दिखाई दे रही है। हम आपको ये भी बता दें कि हरियाणा के उत्तरी हिस्से और पश्चिम उत्तर प्रदेश के जो फुटहिल्स के हिस्से आते हैं उत्तराखंड से सटे हुए, इन भागों पर आपको 30 या 31 जनवरी के आसपास हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। इस एंटी साइक्लोन के प्रभाव की वजह से देश के जो दक्षिणी हिस्से आते हैं यहाँ पर मौसम साफ हो जाएगा, क्योंकि फिलहाल यहाँ पर कोई सिस्टम दिखाई नहीं दे रहा जिसकी वजह से यहाँ पर बारिश हो। तटीय कर्नाटक, आंतरिक कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल, इन तमाम हिस्सों पर मौसम बिल्कुल साफ बना रहेगा। अंडमान सागर पर पहुंचे तो यहाँ पर आपको हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। अरुणाचल प्रदेश के हिस्सों पर जाए तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश के जो ऊंचाई वाले हिस्से आते हैं यहीं पर आपको हल्की बारिश देखने को मिलेगी। फिलहाल weather alert information में अभी के लिए बस इतना ही।